दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, कांग्रेस को देश के नहीं पाकिस्तान की चिंता हो रही है, योगी आदित्यनाथ का कहना है। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कांग्रेस पर सीधा निशाना साधते हुए कहा है कि कांग्रेस को देश की नहीं बल्कि पाकिस्तान की चिंता हो रही है। उन्होंने एक रैली में कहा कि कांग्रेस देश की जनता का वोट पाने की अधिकारी नहीं है क्योंकि उसको पाकिस्तान की चिंता हो रही है। जब भी भारत पर कोई आंच आती है तो राहुल गांधी को देश की पीड़ित मानवता की याद नहीं आती है। उन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और उनकी बहन प्रियंका वाड्रा सहित कांग्रेस पर तीखा हमला बोलते हुए कहा है कि मैं तो सोचता था कि केवल राहुल गांधी ही झूठ बोलते हैं, मगर अब तो कांग्रेस की शहजादे भी झूठ बोलने लगी है। उन्होंने कहा है कि मोदी सरकार की गूंज विश्व में अचानक ही नहीं सुनाई पड़ी, बल्कि इसके पीछे कुछ कारण है। उन्होंने कहा है कि 2014 में जब मोदी जी सामने आए तो उनसे पीछे गुजरात का काम था, उसका नाम था, मगर अब 2019 में अपने पांच वर्ष का काम भी है और नाम भी है। मोदी सरकार ने वैश्विक स्तर पर भारत का सम्मान बढ़ाने का काम हो, भारत की आंतरिक और बाह्य सुरक्षा को सुदृढ़ बनाने का काम हो, सभी मोर्चों पर ईमानदारी से काम किया है। योगी ने आतंकवाद से निपटने के मुद्दे पर कहा है कि दुनिया के दुर्दांत आतंकी अजहर मसूद को अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद द्वारा वैश्विक आतंकी घोषित करने का काम भी मोदी सरकार के प्रयासों से ही संभव हो सका है, अन्यथा यह मामला 2009 से लंबित पड़ा था। एक दिन मसूद अजहर भी ओसामा बिन लादेन की तरह कुत्ते की तरह मारा जाएगा। यह ताकत है भारत की, जिसका असर भारत पूरी दुनिया को करा रहा है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, दिल्ली आसमान पर टला हादसा। इंदिरा गांधी इंटरनेशनल हवाई अड्डे पर सिंगापुर एयरलाइंस के विमान की इमरजेंसी लैंडिंग। जी हां दोस्तों, दिल्ली के हवाई अड्डे पर एक बड़ा हादसा होने से बच गया। राष्ट्रीय राजधानी के दिल्ली हवाई अड्डे पर 228 यात्रियों को लेकर के आ रही सिंगापुर एयरलाइंस की विमान के पहिए में आवाज आने लगी, जिसके चलते आपातकाल लैंडिंग किया गया। अधिकारियों ने यह जानकारी दी है कि विमान के सवार एक यात्री के अनुसार सिंगापुर से आ रहे विमान ए तीन सौ अस्सी आठ सौ के पहिए में कुछ आवाज आने की समस्या थी और उसे टर्मिनेट कर लिया गया और बाद में उसे रनवे पार्किंग के लिए स्टैंड कर लिया गया। हवाई अड्डे के अधिकारियों ने बताया है कि रेस्क्यू 406 सिंगापुर दिल्ली एयरलाइंस के लिए आपात स्थिति घोषित कर दी गई है, जिसमें से 228 लोग उसमें सवार थे। विमान को सुरक्षित उतार लिया गया है। इसके अलावा अधिकारियों ने बताया है कि विमान रात के करीबन आठ बजकर बीस मिनट रनवे पर 28 पर उतरा।
विमान की लगभग आठ बजकर अड़तीस मिनट रनवे से हटा लिया गया। सिंगापुर एयरलाइंस के तत्काल प्रक्रिया के लिए संपर्क अभी तक नहीं हो पाया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, ब्रिटेन की अदालत ने तीसरी बार खारिज की नीरव मोदी की याचिका। जी हां दोस्तों, पंजाब नेशनल बैंक घोटाले के आरोपी भगोड़े हीरा कारोबारी नीरव मोदी के प्रत्यर्पण के लिए भारतीय एजेंसियां लगातार प्रयास कर रही है। नीरव मोदी ने बुधवार को लंदन की वेस्टमिंस्टर कोर्ट में तीसरी बार जमानत की याचिका अर्जी दी, लेकिन अदालत ने एक बार फिर से उसकी जमानत याचिका खारिज कर दी। इसके साथ ही अब नीरव मोदी को 30 मई को कोर्ट के समक्ष पेश होना होगा। वह भारत में पंजाब नेशनल बैंक के साथ दो अरब डॉलर तक की बैंक धोखाधड़ी और मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आरोपी है। हल्के नीले रंग की कमीज और पैंट पहने 48 वर्षीय नीरव वेस्टमिंस्टर मजिस्ट्रेट अदालत की मुख्य मजिस्ट्रेट एम्मा अपुरथान के समक्ष पेश हुए। मोदी के वकीलों के जमानत राशि को बढ़ाकर दोगुना यानी कि 20 लाख पाउंड करने की पेश की गई। साथ ही उन्होंने यहां की वह लंदन स्थित अपने फ्लैट में 24 घंटे की नजरबंदी रहने के लिए तैयार है। लंबी सुनवाई के दौरान वेस्ट क्लियर मॉनिटरिंग के जज ने कहा है कि वेस्टर्न जेल के स्थितियों रहने के लिए नहीं। उन्होंने कहा है कि नीरव मोदी भी शर्त को मानने के लिए तैयार है जो उनके ऊपर लगाई गई है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, प्रधानमंत्री बोले नामदार परिवार ने आईएनएस विराट का टैक्सी की तरह इस्तेमाल किया। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली के रामलीला मैदान में प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस पर हमला बोला। प्रधानमंत्री मोदी ने पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की छुट्टियों का मामला उठाते हुए पूछा कि क्या आपने सुना है कि कोई अपने परिवार के साथ युद्धपोत से छुट्टी मनाने जाए? आप इस सवाल से हैरान हो जाएंगे, ये हुआ और हमारे देश में ही हुआ। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि देश की रक्षा करने के लिए अपनी जागीर कौन समझ रहा है। ये भी मैं आज दिल्ली की धरती से उन लोगों की आंखों में आंख डालकर के मिलाकर के देश और देश की दिल्ली जनता को बताऊंगा कि कांग्रेस के नामदार परिवार ने आईएनएस विराट का व्यक्तिगत टैक्सी की तरह इस्तेमाल किया, उनका अपमान किया था। वे बताए तब जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे और 10 दिन की छुट्टी मनाने के लिए निकले। एक घटना का जिक्र करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि राजीव गांधी के साथ छुट्टी मनाने वालों में उनके ससुराल वाले यानी इटली वाले भी उनमें शामिल थे। सवाल यह है कि क्या विदेशियों को भारत के वॉरशिप पर ले जाकर तब देश की सुरक्षा के खिलवाड़ नहीं किया गया था, या फिर इसीलिए क्योंकि वे राजीव गांधी की ससुराल वाले लोग हैं। इस सब लोगों की खातिरदारी के लिए सेना लगी हुई थी। सेना के साथ हेलीकॉप्टर का भी इस्तेमाल किया गया था। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि जब एक परिवार ही सर्वोच्च हो जाता है तब देश की सुरक्षा दांव पर लग ही जाती है। जब एक ही परिवार सर्वोच्च हो जाता है तो आम नागरिकों की सुरक्षा की चिंता कोई भी नहीं करता है। उन्होंने कहा कि 2014 में पहले एक साथ दो बड़े योजना कराने के सरकार के हाथ पांव फूल जाते थे। 2009 से लेकर के 2014 में जो कांग्रेस सरकार लोकसभा चुनाव में ipl के साथ नहीं करा पाई। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, प्रियंका ने प्रधानमंत्री मोदी पर साधा निशाना, कहा मोदी ऐसी स्कूली छात्र हैं जो होमवर्क करने में नाकाम रहे। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के अंतिम दो चरण अभी बाकी है। इसमें बेहद प्रदर्शन करने के लिए विभिन्न दलों के नेता अपना पूरा जोर लगा रहे हैं। इस सियासी सरगर्मी के बीच प्रतिद्वंदी दलों के नेता एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाने में एक चूक भी नहीं छोड़ रहे हैं। इसी कड़ी में कांग्रेस के नेता प्रियंका गांधी वाड्रा ने बुधवार को प्रधानमंत्री मोदी पर अपनी विफलताओं के लिए नेहरू गांधी परिवार को दोषी ठहरा, ठहराने पर आरोप लगाते हुए हमला। कांग्रेस की पूर्वी उत्तर प्रदेश महासचिव प्रियंका गांधी ने प्रधानमंत्री पर सीधा निशाना साधते हुए कहा कि वह एक ऐसे स्कूली छात्र की तरह हैं जो अपना होमवर्क करने में विफल रहे। प्रियंका ने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी के बहाने होते हैं कि पंडित जवाहरलाल नेहरू उनकी उत्तर पुस्तिका ले ली है और इंदिरा गांधी ने उसकी नाव बना ली है। उत्तर पूर्वी दिल्ली निर्वाचन क्षेत्र से प्रियंका गांधी ने के उम्मीदवार शीला दीक्षित के समर्थन में रोड शो करते हुए प्रियंका गांधी ने कहा है कि उनकी यानी मोदी की स्थिति एक ऐसी स्कूली छात्र की तरह है जो कभी भी अपना होमवर्क नहीं करता। प्रियंका गांधी ने आगे कहा है कि जब शिक्षक उनसे होमवर्क के बारे में पूछते हैं तो वह कहते हैं कि नेहरू जी मेरे पेपर ले लिए, और उनसे जब छुपा लिया जाता है तो फिर कहते हैं कि इंदिरा गांधी ने उनकी नाव बना दी, उसे पानी में डुबो दिया। प्रधानमंत्री मोदी की इस चुनाव में बाकी दो चरण नोटबंदी, जीएसटी, महिला सुरक्षा और देश की जनता के लिए वादे पर लड़े, मैं चुनौती देती हूं उन्हें। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, आईएनएस विराट को बना दिया टैक्सी। जानिए राजीव गांधी की किस छुट्टी के बारे में बात कर रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिल्ली के रामलीला मैदान में एक बार फिर से गांधी परिवार पर निशाना साधा है। प्रधानमंत्री मोदी ने उन पर बड़ा आरोप लगाते हुए कहा है कि उन्नीस सौ सतासी में राजीव गांधी जिस समय प्रधानमंत्री थे उस समय वे 10 दिन की छुट्टी मनाने के लिए एक खास द्वीप पर गए थे। प्रधानमंत्री मोदी ने आरोप लगाया है कि गांधी परिवार ने छुट्टी मनाने के लिए युद्धपोत आईएनएस विराट का इस्तेमाल किया था। प्रधानमंत्री मोदी ने उस द्वीप का नाम नहीं बताया, लेकिन इंडिया टुडे ने 31 जनवरी 1988 को गांधी परिवार की उस छुट्टी का ब्यौरा बताया। तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी उन्नीस सौ सतासी में नए साल का जश्न मनाने के लिए अपने पूरे परिवार और खास मित्रों के साथ एक बेहद खूबसूरत द्वीप पर गए थे। राजीव गांधी ने मित्रों के साथ अमिताभ बच्चन और उनके परिवार भी शामिल थे। पहले इस द्वीप के बारे में जान लीजिए। दक्षिण भारत के कोचिन में चार सौ पैंसठ किलोमीटर पश्चिम की ओर लक्षद्वीप के पास स्थित एक बेहद खूबसूरत आइलैंड है जिसका नाम बंगाराम है। यह पूर्व द्वीप निर्जन है। 0.5 स्क्वायर किलोमीटर एरिया में फैले इस द्वीप का चयन भी सोच समझ करके किया गया। यहाँ विदेशी नागरिकों के जाने के किसी तरह की कोई पाबंदी नहीं है। लक्षद्वीप के तत्कालीन पुलिस चीफ एयर अग्रवाल ने बताया था कि बंगाराम द्वीप बेहद सुरक्षित और दुनिया को एकमात्र ऐसा इलाका है। इस इलाके की भौगोलिक स्थिति ऐसी है, यह बहुत ही बेहद सुरक्षित है। लेकिन इस छुट्टी में जो लोग शामिल थे वे खुद इतने हाई प्रोफाइल थे कि यह खबर दब न सकी। राहुल और प्रियंका के चार दोस्त, सोनिया गांधी की बहन, बहनोई, उनकी बेटी, सोनिया गांधी की मां, आर माइनो और उनके भाई और मामा शामिल थे। ये थे गांधी परिवार के रिश्तेदार। इस दौर में राजीव गांधी के बेहद खास दोस्त अमिताभ बच्चन, उनकी पत्नी जया बच्चन और तीन बच्चे शामिल थे। तीन बच्चों में अमिताभ बच्चन के भाई अजिताभ की बेटी भी शामिल थी, जो कि फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेटरी एक्ट का उल्लंघन करने के मामले में फंसी थी। इसके अलावा एक और परिवार इस टूर में भी शामिल था, जिसका नाम था बीरेंद्र सिंह। बीरेंद्र सिंह पूर्व केंद्रीय मंत्री अरुण सिंह के भाई थे। इसके अलावा दो विदेशी मेहमान भी इस आलीशान पार्टी में शामिल हुए थे। राजीव और सोनिया 30 दिसंबर की दोपहर से ही इस खूबसूरत द्वीप पर छुट्टी मनाने के लिए पहुंच गए, जबकि अमिताभ बच्चन एक दिन बाद यहां कोचिन कावारती हेलीकॉप्टर से पहुंचे। जया बच्चन चार दिन पहले प्रियंका और उनके बेटे के साथ पहुंची। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि इतना ही नहीं, नई दिल्ली में शराब भी लेकर के आई और पास में मौजूद एक अन्य द्वीप में सौ चिकन की भी व्यवस्था थी।